अगर इस भयंकर गर्मी में आपके बच्चों को कुछ स्पेशल सा खाने का मन हो तो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। इस भयंकर गर्मी में भी मुश्किल से आप इसे 5 मिनट में बना के रेडी कर सकते हैं और टेस्ट में इतना गजब कि बच्चे बड़े दोनों चट कर जाने वाले हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए दूध। तो मैं यहाँ देखिए आधे कप दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। कोशिश कीजिएगा कि दूध ठंडा हो, फ्रिज का दूध मत लीजिएगा। इसी तरीके से जो रूम टेम्परेचर पर दूध होता है वही दूध आप यहाँ इस्तेमाल कीजिएगा। अब मैं इसमें डाली हूँ 2 चम्मच के करीब चीनी का पाउडर और 1 चम्मच के करीब CUSTARD पाउडर। मैं यहाँ वनीला फ्लेवर का CUSTARD पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ और इन सभी चीज़ों को एक बार हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। अगर आपके पास चीनी का पाउडर नहीं है तो आप यहाँ आपको जितना मीठा पसंद है उसके अनुसार से चीनी डालें और बिल्कुल अच्छे तरीके से चीनी को घुलने तक इसे फेंट लें। यहाँ ली हूँ 3 ब्रेड का स्लाइस। आप चाहें तो ब्रेड के किनारे को काट के हटा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ घर में खाने के लिए बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मैं इसके किनारे को बिल्कुल भी नहीं काटूंगी। अब हम जो दूध बनाए थे यानी CUSTARD वाला दूध, अच्छे तरीके से ब्रेड के ऊपर हम लगा देंगे। बिल्कुल अच्छे तरीके से ब्रेड को सोक कीजिएगा इस CUSTARD वाले दूध से। ब्रेड को सोक करने के लिए आपको यहाँ आधे कप दूध आराम से लग जाएगा। तो देखिए जो किनारे हैं, जो डार्क अच्छे तरीके से डार्क ब्राउन वाले जो किनारे होते हैं ना, उसको भी अच्छे तरीके से आप दूध से सोक कर दीजिएगा। अब मैं एक ब्रेड के ऊपर डालूंगी यहाँ बारीक कटा हुआ ड्राई फ्रूट। अगर आपको ड्राई फ्रूट नहीं डालना तो आप यहाँ जो चोको चिप्स होते हैं आप यहाँ डाल सकते हैं, या फिर डेयरी मिल्क के छोटे छोटे से टुकड़े कर लीजिए और इसमें डाल दीजिए। फिर ऊपर रख देंगे हम दूसरा ब्रेड और इसी ब्रेड को भी हम अच्छे तरीके से दूध से सोक कर देंगे। आप चाहें तो नीचे वाले ब्रेड में ड्राई फ्रूट ऐड कर लें और इस तरीके से आप दूसरे वाले ब्रेड में चोको चिप्स ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ केवल इसे ड्राई फ्रूट से बना रही हूँ। आप चाहें तो इस रेसिपी को 2 ब्रेड से भी बना सकते हैं, लेकिन 3 ब्रेड से बनाइएगा तो अंदर काफ़ी सॉफ्ट होता है, ज़्यादा ऊपर से क्रिस्पी होते हैं और अंदर से काफ़ी सॉफ्ट होता है। तो देखिए यहाँ सारा दूध ख़त्म हो चुका है। अब गैस पे रखेंगे हम पैन और एकदम पैन को हल्का गर्म करेंगे। तो इस इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको गैस का फ्लेम एकदम लो रखना होगा और लो फ्लेम पे ही इस रेसिपी को बनाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ 2 से 3 चम्मच अच्छे तरीके से घी डालें। एक ही बार घी डालना है, बार बार घी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो एक ही बार में अच्छे तरीके से घी डाल दें और इसके सेंटर में हम ब्रेड को रख देंगे। ब्रेड को रखने के बाद इस ब्रेड को बिल्कुल भी आप छेड़छाड़ मत कीजिएगा, एकदम गैस का फ्लेम लो करके 1 मिनट के लिए इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से छोड़ दीजिएगा। 1 मिनट के बाद ये नीचे से अच्छे तरीके से सीख जाता है, तब आप इसके अंदर करछी लगाइएगा और 2 करछी की मदद से आप इसे पलटिएगा, नहीं तो ये टूट जाएगा क्योंकि काफ़ी सॉफ्ट रहता है। तो देखिए 2 करछी की मदद से यह बहुत आसानी तरीके से आप पलट के और फिर से आप इसे सेंटर में कर दीजिएगा। बहुत ईजी से रेसिपी है। अगर आपको इस भयंकर गर्मी में बच्चे बोले या फिर बड़े को भी कुछ स्पेशल खाने का मन हो तो आप इस रेसिपी को एक बार प्लीज़ ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। पलटने के बाद इसे फिर से 1 मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा और इस तरीके से पैन को उठाते रहिएगा ताकि इसके अंदर अच्छे तरीके से घी जा सके। और जब ये नीचे से भी 1 मिनट हो जाए, अच्छे तरीके से सीख जाए, तो इसको थोड़ा थोड़ा सा दबाइएगा, यानी कि अंदर जो कच्चे दूध हो वो निकल के अच्छे तरीके से पक जाए। तो देखिए 1 मिनट के बाद इसे हम फिर से पलट देंगे, ऊपर ये बिल्कुल क्रिस्पी हो जाता है। तो फिर जिस तरीके से हम इसे पलटे थे 2 करछी की मदद से, फिर इसी तरीके से हम इसे पलट देंगे। देखे थे कि बीच में ये थोड़ा सा कच्चा था तो इसीलिए मैं इसे फिर से पलटी हूँ।
अगर एक बार में ये नीचे से सीख जाए तो फिर दोबारा पलटने की कोई ज़रूरत नहीं है। तरीके से आप ज़रूर कीजिएगा। दो करछी की मदद से इस ब्रेड को खड़ा कीजिएगा और चारों तरफ के जो किनारे होते हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से इसे सेक लीजिएगा। इस तरीके से ये बिल्कुल अच्छे तरीके से किनारों से भी सीख जाते हैं। तो देखिए मैं इसे पका ली हूँ और कितना सुंदर सा कलर आया है। तो चलिए अब मैं इसे डेकोरेट करके थोड़ा सा सर्व करती हूँ। तो इसके ऊपर मैं यहाँ ड्राई फ्रूट डाल सकती हूँ, आप चाहें तो यहाँ चॉकलेट गनाश डाल सकते हैं। अगर बच्चों को चॉकलेट खाना तो ज़रूर पसंद होता है। मैं इसे काट के दिखाती हूँ। अंदर से ये काफ़ी सॉफ्ट बनता है और ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी बनता है। तो रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो बनाइए इस भयंकर गर्मी में अपने बच्चों का डिमांड पे इस रेसिपी को।